हेलो दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel PYP of PEB में। दोस्तों, मैं KAMLESH SAHU और मैं आज आपको अपना group four assistant grade three stenographer, stenotypist और Data Entry Operator का 28 जुलाई 2018 का फर्स्ट शिफ्ट का पेपर लेकर आया हूं। दोस्तों, आज मैं PART3 लेकर आया हूं। इसमें हम पुनः GENERAL COMPUTER के 17 क्वेश्चनों पर डिस्कशन करेंगे। दोस्तों, इसके पहले हमने PART1 और PART2 को बना रखा है। अगर आपने उन PART2 को नहीं देखा है तो आप उन पार्ट को भी देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं और आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, very small portable computers that fit in our hands are called. बहुत छोटे पोर्टेबल COMPUTER जो कि हमारे हाथों में फिट होते हैं खालिस्तान कहा जाता है। पॉमटॉम, डेस्कटॉप, लैपटॉप या माइक्रो COMPUTER। दोस्तों, आपको याद रखना है कि बहुत छोटे पोर्टेबल COMPUTER जो कि हमारे हाथ में फिट होते हैं उन्हें हम पॉमटॉम कहते हैं। आप हमारे इस चित्र में इसको देख सकते हैं। बढ़ते हैं हम सेकंड क्वेश्चन की ओर और आज का हमारा दूसरा क्वेश्चन है, एम एस एक्सेल 2010 में सेल स्टाइल ऑप्शन खालिस्तान में जाकर मिलता है। Insert tab, home tab, page layout tab और व्यू टैब। दोस्तों, आपको याद रखना है कि एम एस एक्सेल 2010 में जो सेल स्टाइल ऑप्शन है वह होम टैब में मिलता है। चलिए हम आपको बताते हैं कि आखिर ये सेल टैब है तो है कहाँ। मैंने एम एस एक्सेल 2013 को खोल रखा है और आप होम टैब में जैसे ही मैं क्लिक करूंगा आप देख सकते हैं यहाँ पर ये सेल वाला ऑप्शन है। इस सेल वाले ऑप्शन से हम किसी भी सेल को इंसर्ट कर सकते हैं, सेल को डिलीट कर सकते हैं और सेल के साथ फॉर्मेटिंग फॉर्मेट भी कर सकते हैं। बढ़ते हैं हम थर्ड क्वेश्चन की ओर और आज का हमारा तीसरा क्वेश्चन है, एम एस एक्सेल 2007 में वर्कशीट में आउटलाइन सेल या डार्क बॉर्डर वाली एक खालिस्तान के रूप में जानी जाती है। Active cell, system cell, inactive cell, present cell. दोस्तों, आपको याद रखना है कि आउटलाइन वाली सेल या the one with the dark border को एक्टिव सेल के रूप में जाना जाता है। दोस्तों, आपको याद रखना है कि एम एस एक्सेल में किसी भी सेल को आउटलाइन बॉर्डर बनाने के लिए शॉर्टकट की कंट्रोल प्लस शिफ्ट के साथ एट द रेट साइन को प्रेस किया जाता है। बढ़ते हैं हम चौथे क्वेश्चन की ओर और आज का हमारा चौथा क्वेश्चन है, एम एस एक्सेल 2007 में एक सिंगल स्प्रेडशीट में खालिस्तान हो सकते हैं। आपको ये बताना है कि एम एस एक्सेल 2007 में अगर एक सिंगल स्प्रेडशीट है तो वह कितनी रो और कॉलम से मिलकर बनी होगी। दोस्तों, आपको याद रखना है कि एक सिंगल स्प्रेडशीट 10 लाख से अधिक रो तथा 16,000 से अधिक कॉलम से मिलकर बनती है। बढ़ते हैं हम पांचवें क्वेश्चन की ओर और आज का हमारा पांचवा क्वेश्चन है, एम एस एक्सेल 2007 में एक टेम्पलेट का मुख्य उद्देश्य क्या होता है।
हमारा फर्स्ट ऑप्शन है यह एक वर्कबुक लेआउट के बार-बार उपयोग के लिए। सेकंड ऑप्शन है यह अनिवार्य है एक्सेल में टेम्पलेट का उपयोग किया जाए। थर्ड ऑप्शन है अंक गणितीय परिचालकों को आसानी से गण-, गणना करने की जा सकती है। और फोर्थ ऑप्शन है उपरोक्त में से कोई नहीं। दोस्तों आपको याद रखना है कि एम एस एक्सेल 2007 में एक टेम्पलेट का प्रमुख उद्देश्य यह एक वर्कबुक लेआउट को बार-बार प्रयोग के लिए होता है। बढ़ते हैं हम छठवें क्वेश्चन की ओर और आज का हमारा छठवां क्वेश्चन है एम एस एक्सेल 2010 में सिलेक्टेड कॉलम को हाइड करने के लिए उपयोग की जाने वाली शॉर्टकट की क्या है। दोस्तों आपको ये बताना है कि अगर एम एस एक्सेल 2010 का आप यूज़ कर रहे हैं और किसी भी कॉलम को हाईलाइट अर्थात छुपाना है तो उसके लिए कौन सी शॉर्टकट की का प्रयोग किया जाएगा। दोस्तों आपको याद रखना है कि एम एस एक्सेल 2010 में सिलेक्टेड कॉलम को हाईलाइट करने के लिए कंट्रोल के साथ जीरो की को प्रेस किया जाता है। वहीं आपको जानकारी के लिए बता दें कि एम एस एक्सेल 2010 में अगर सिलेक्टेड कॉलम की जगह अगर सिलेक्टेड रो को हाईलाइट करना है तो उसके लिए शॉर्टकट की कंट्रोल के साथ 9 को प्रेस करना पड़ता है। बढ़ते हैं हम सातवें क्वेश्चन की ओर और हमारा आज का सातवां क्वेश्चन है एम एस एक्सेल 2010 में थीम ऑप्शन खालिस्तान में पाया जाता है। हमारा फर्स्ट ऑप्शन है इंसर्ट टैब, सेकंड ऑप्शन है होम टैब, थर्ड ऑप्शन है पेज लेआउट टैब और फोर्थ ऑप्शन है व्यू टैब। दोस्तों आपको याद रखना है कि एम एस एक्सेल 2010 में theme option page layout tab में पाया जाता है। चलिए हम आपको बताते हैं कि एम एस एक्सेल 2010 में थीम ऑप्शन है तो है कहाँ। मैंने ये खोल रखा है एम एस एक्सेल और आप देख सकते हैं जैसे ही मैंने पेज लेआउट पर क्लिक किया आप फर्स्ट ऑप्शन देख सकते हैं थीम। इसमें आप थीम को अपने अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं, कलर के इफेक्ट को डाल सकते हैं, फॉन्ट्स के इफेक्ट को डाल सकते हैं, साथ ही साथ अफेक्ट डायलॉग बॉक्स पर क्लिक करके अफेक्ट को भी अप्लाई कर सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर जो कि हमारा आठवां क्वेश्चन है। In M S Excel 2010 ribbon is a collection of. M S Excel 2010 में रिबन खालिस्तान का एक संग्रह, संग्रहण होता है। हमारा फर्स्ट ऑप्शन है स्प्रेडशीट, सेकंड ऑप्शन है डॉक्यूमेंट्स, थर्ड ऑप्शन है टैब और फोर्थ ऑप्शन है फाइल। दोस्तों आपको याद रखना है कि एम एस एक्सेल 2010 में रिबन टैब्स का कलेक्शन होता है। चलिए हम आपको बताते हैं कि आखिर रिबन होती कहाँ पर है। दोस्तों मैंने M X, M S Excel 2013 को खोल रखा है और जैसे ही हम ऊपर वाले पूरे डायलॉग बॉक्स को रिबन बोल सकते हैं। इसमें ये file, file, home, insert, page layout, formula, data, review और व्यू, ये सब टैब को ही हम रिबन टैब में इंक्लूड करते हैं। बढ़ते हैं हम अपने नौवें क्वेश्चन की ओर और आज का हमारा नौवां क्वेश्चन है एम एस वर्ड 2007 में अधिकतर फॉन्ट साइज क्या है जिसे फॉन्ट के लिए मैनुअली रूप से टाइप करके सेट किया जा सकता है। मतलब आपको ये बताना है कि एम एस वर्ड 2007 में मैक्सिमम फॉन्ट साइज क्या है। हमारा फर्स्ट ऑप्शन है 2000, सेकंड ऑप्शन है 72, थर्ड ऑप्शन है 1638 और थर्ड ऑप्शन है 500। दोस्तों आपको याद रखना है कि अधिकतम font size M S Word 2007 में 1638 है।
बढ़ते हैं हम दसवें क्वेश्चन की ओर और आज का हमारा दसवां क्वेश्चन है एम एस वर्ड 2007 में आप बुलेट और नंबरिंग आइकन कहाँ ढूंढ सकते हैं। हमारा फर्स्ट ऑप्शन है इंसर्ट टैब, सेकंड ऑप्शन है होम टैब, थर्ड ऑप्शन है डिज़ाइन टैब और फोर्थ ऑप्शन है व्यू टैब। दोस्तों आपको याद रखना है कि एम एस वर्ड 2007 में आप बुलेट और नंबर आइकन को होम टैब पर ढूंढ सकते हैं। चलिए हम आपको बताते हैं कि आखिर ये, ये एम एस वर्ड में है कहाँ। दोस्तों मैंने एम एस वर्ड को खोल रखा है और जैसे ही मैं ब्लैंक डॉक्यूमेंट्स पर क्लिक करता हूँ आप देख सकते हैं कि होम टैब ओपन हो गया। जैसे ही मैंने होम टैब पर ओपन किया है आप देख सकते हैं कि ये जो वाला ऑप्शन है पैराग्राफ में, इसमें बुलेट्स का ऑप्शन है। यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग बुलेट्स को हम डाल सकते हैं, जो भी हमें साइन सूटेबल लगे उसको हम अप्लाई कर सकते हैं। अगर हमें नंबरिंग के फॉर्म में बुलेटिंग चाहिए तो हम यहाँ पर नंबर के फॉर्म में मिल सक देख सकते हैं और साथ ही साथ हमें रोमन वर्ड्स में चाहिए, नन में चाहिए, जिस भी सेक्शन में चाहिए इसको हम यूज करके यूज कर सकते हैं। बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर जो कि हमारा ग्यारहवां क्वेश्चन है। इन एम एस वर्ड 2007 पोर्टेबल पोर्टेंट पोर्टेटेंट को खालिस्तान कहा जाता है। बढ़ते हैं हम ग्यारहवें क्वेश्चन की ओर और हमारा ग्यारहवां क्वेश्चन है एम एस वर्ड 2007 में पोर्ट्रेट को खालिस्तान कहा जाता है। हमारा फर्स्ट ऑप्शन है merging merging align, second option है पेज ओरिएंटेशन, थर्ड ऑप्शन है कॉलम अलाइंस और फोर्थ ऑप्शन है प्रिंट प्रीव्यू। तो आपको याद रखना है कि एम एस वर्ड 2007 में पोर्ट्रेट एक पेज ओरिएंटेशन होता है। दोस्तों आपको जानकारी के लिए बता दें कि पेज ओरिएंटेशन दो प्रकार का होता है, एक रहता है लैंडस्केप और दूसरा रहता है पोर्टलैंड। चलिए आपको हम बताते हैं कि एम एस वर्ड 2007 में ये ऑप्शन है तो है कहाँ। मैंने ये एम एस वर्ड खोल रखा है और जैसे ही मैं पेज लेआउट पर क्लिक करूंगा तो फर्स्ट ऑप्शन में पेज सेटअप मिलेगा। पेज सेटअप में आप जैसे ही ओरिएंटेशन पर क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं कि यहाँ पर लैंडस्केप और पोर्टलैंड दो प्रकार के ओरिएंटेशन मिलेंगे। जो नॉर्मली आप रजिस्टर का पेज यूज करते हैं और जिसमें ए फोर साइज़ की पेज रहता है और उसको हम नॉर्मली कंडीशन में पोर्टलैंड मोड कहते हैं, जबकि इसकी अगर लेंथ को विड्थ में और विड्थ को लेंथ में कन्वर्ट कर दिया जाए तो उस प्रकार के पेज को लैंडस्केप पेज कहा जाता है। बढ़ते हैं हम बारहवें क्वेश्चन की ओर और हमारा बारहवां क्वेश्चन है एम एस वर्ड 2010 में कैरेक्टर को इटालिक में बदलने के लिए खालिस्तान शॉर्टकट की का इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों आपको याद रखना है कि एम एस वर्ड 2010 में अगर कैरेक्टर को इटालिक करना है तो उसके लिए शॉर्टकट की कंट्रोल प्लस आई का प्रयोग होता है। वहीं आपको आवश्यक जानकारी के लिए बता दें कि कंट्रोल प्लस बी का प्रयोग कैरेक्टर को बोल्ड करने के लिए किया जाता है। वहीं कंट्रोल प्लस डी का प्रयोग फॉन्ट डायलॉग बॉक्स को ओपन करने के लिए किया जाता है। बढ़ते हैं हम तेरहवें क्वेश्चन की ओर और हमारा तेरहवां क्वेश्चन है उस गलत विकल्प को चुनें जो एम एस वर्ड 2007 में टेबल टूल डिज़ाइन रिबन में उपलब्ध नहीं है।
हमारा फर्स्ट ऑप्शन है टेक्स्ट डायरेक्शन, सेकंड ऑप्शन है टेबल स्टाइल, थर्ड ऑप्शन है टेबल स्टाइल ऑप्शन और फोर्थ ऑप्शन है ड्रॉ बॉर्डर्स। दोस्तों आपको याद रखना है कि एम एस वर्ड 2007 में टेबल टूल डिज़ाइन रिबन में टेक्स्ट डायरेक्शन मौजूद नहीं रहता है। बढ़ते हैं हम चौदहवें क्वेश्चन की ओर और हमारा चौदहवां क्वेश्चन है एम एस वर्ड 2007 में एक शब्द को दूसरे शब्द से अलग करने के लिए हम खालिस्तान का इस्तेमाल करते हैं। हमारा फर्स्ट ऑप्शन है टूल बार, सेकंड ऑप्शन है स्पेस बार, थर्ड ऑप्शन है नेविगेशन बार और फोर्थ ऑप्शन है विंडो बार। दोस्तों आपको याद रखना है कि अगर किसी कैरेक्टर को एक शब्द को दूसरे शब्द से अलग करना है तो उसके लिए हमें शॉर्टकट की शॉर्टकट के फॉर्म में स्पेस बार को यूज करना पड़ता है। बढ़ते हैं हम पंद्रहवें क्वेश्चन की ओर और हमारा पंद्रहवां क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सी एक आउटपुट डिवाइस है। दोस्तों अगर आपको इनपुट और आउटपुट डिवाइस में कंफ्यूजन रहती है तो मैं आपको बता दूं, जैसे हमारा फर्स्ट ऑप्शन है कीबोर्ड। अब कीबोर्ड को मैं वन टू थ्री या ए बी सी डी करके कंप्यूटर में कोई भी चीज़ को इनपुट करा सकता हूं, अर्थात यह एक प्रकार की इनपुट डिवाइस हुई। सेकंड ऑप्शन है माउस। माउस को मैं लेफ्ट या राइट या रोलर का प्रयोग करके कोई भी चीज़ कंप्यूटर में इनपुट करा सकता हूं। इस प्रकार माउस भी एक प्रकार की इनपुट डिवाइस हुई। थर्ड ऑप्शन में हमने देखा कि जॉयस्टिक, इसका प्रयोग गेम खेलने के लिए किया जाता है और उससे भी हमने बटन को प्रेस करके इनपुट्स किया तो यह भी एक प्रकार की इनपुट डिवाइस हुई। जबकि मॉनिटर का प्रयोग आपको वैसे ही पता है कि जो आउटपुट में हम चीज़ को देखने के लिए मॉनिटर का प्रयोग करते हैं तो इस प्रकार मॉनिटर एक प्रकार की आउटपुट डिवाइस है। बढ़ते हैं हम सोलहवें क्वेश्चन की ओर और हमारा सोलहवां क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। हमारा फर्स्ट ऑप्शन है बिनरास, सेकंड ऑप्शन है M S power point, third option है लाइनक्स और फोर्थ ऑप्शन है एम एस एसिस। दोस्तों आपको याद रखना है कि लाइनक्स एक मल्टी यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो इस प्रकार राइट आंसर लाइनक्स होगा। वहीं आपको आवश्यक जानकारी के लिए बता दें कि एम एस पावर पॉइंट का प्रयोग स्लाइडों के थ्री स्लाइडों के माध्यम से किसी भी प्रेजेंटेशन को रिप्रेजेंट करने के लिए किया जाता है। वहीं एम एस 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 एक डेटाबेस सॉफ्टवेयर है, वहीं बिनरार एक प्रकार का डाउनलोडेड सॉफ्टवेयर है। बढ़ते हैं हम सत्रहवें क्वेश्चन की ओर जो कि कैंसिल हुआ हुआ क्वेश्चन है और हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन है एम एस एक्सेल 2007 में निम्नलिखित में किस रिबन का इस्तेमाल एक फाइल में थीम, रंग, फॉन्ट और अन्य विजुअल इफेक्ट्स को बदलने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। हमारा फर्स्ट ऑप्शन है पेज लेआउट, सेकंड ऑप्शन है none of above, third option है डिज़ाइन और फोर्थ ऑप्शन है व्यू। दोस्तों आपको याद रखना है कि एम एस एक्सेल 2007 में थीम, रंग, फॉन्ट या अन्य विजुअल इफेक्ट को बदलने के लिए पेज लेआउट टैब का प्रयोग किया जाता है। दोस्तों इस प्रकार ये हमारे थर्ड पार्ट में सत्रह क्वेश्चनों का डिस्कशन यहीं पर समाप्त होता है। दोस्तों मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो दोस्तों अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करना है। साथ ही साथ आगामी कंटिन्यू दिनों में मैं कंप्यूटर के एक एक वीडियो डालता रहूँगा, तो तब तक बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।